हेलो व्यूवर्स, आज हम आपको खाउसे बनाना सिखाएँगे, जिसे कड़ी खाउसे कहा जाता है। तो इसके लिए हम आज अभी आपको कोकोनट कड़ी बनाना सिखाएँगे। सबसे पहले
ये कोकोनट पाउडर है जो हमने दो चम्मच भर के लिया है इसके अंदर। अगर आपको मिल्क मिल जाता है कोकोनट का फ्रेश तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं मिलता है तो ये पाउडर के साशे मिलते हैं, आप ये यूज़ कर सकते
ये किसी भी जो है ना वो सुपरमार्केट में अवेलेबल होते हैं, कोकोनट पाउडर के नाम से ये मिल जाता है।
हैं। दही, एक प्याली दही लिया है। तीन चम्मच भर के मैंने चने का आटा लिया है। ये कड़ी नॉर्मली हम जैसे बनाते हैं ना, वैसे ही बनती है, मगर इसमें ज़्यादा कोई स्पाइसेस नहीं डलते हैं। अब मैं इन सबको एक साथ डाल के ब्लेंड करूँगी, ठीक है? और हल्दी भी है जो मैं भी डालूँगी इसमें। ओके, पहले मैं इसमें ये डाल रही हूँ दही। एक प्याली मैंने इसमें डाल दिया दही।
अच्छा, इन सबको मिक्स करके ग्राइंड करेंगे ना?
एक साथ करके ब्लेंड कर लूँगी और डायरेक्ट चूल्हे पे डाल दूँगी। ये देखो, मैं और इसकी जो कड़ी होती है ना, वो बहुत ज़्यादा थिक नहीं होती है, थोड़ी पतली होती है, ठीक है?
अच्छा, मैदा अपने दो टेबल स्पून, सॉरी चने का आटा, बिल्कुल।
मैदा नहीं मैदा नहीं, चने का आटा, चने का आटा, ठीक है? और ये कोकोनट पाउडर, ये दो चम्मच भर के है, ठीक? अच्छा सॉल्ट अभी नहीं डालेंगे। सॉल्ट आखिर में जब कड़ी पक जाएगी, फिर आप इसमें सॉल्ट डालिएगा, नहीं तो ये फट जाएगा और दाना दाना सा नज़र आने लगेगा आपको। ये है हल्दी दैट्स इट बस, अब मैं इसमें पानी डालूँगी थोड़ा और मैं इसे करूँगी ब्लेंड, ठीक है?
अब इसे ग्राइंड कर लेंगे।
और चूल्हे पे देखिए, मैंने तपेली रख दी है। ऑयल भी मैं इसमें अभी डाल देती हूँ, जैसे ही ब्लेंड हो जाएगा मैं डायरेक्ट इसके अंदर डाल दूँगी, ठीक है? ये है ऑयल, एक चम्मच बड़ा भर के मैंने ऑयल का डाला है और आँच भी धीमी धीमी ऑन कर लेती हूँ, ठीक है? अब मैं ब्लेंडर चला के ब्लेंड करके उसके बाद डायरेक्ट इसमें डाल। देखिए, हमने ब्लेंड कर लिया है दही, कोकोनट पाउडर और चने का आटा, ठीक है? अच्छा, एक चीज मैं आपको बताना भूल गई, इस ऑयल में मैं ये गोल लाल मिर्ची तीन डाल दूँगी, ठीक? बस, अब ये थोड़ी सी सौते हो जाए। अब इस ऑयल में मैं, अच्छा, इसमें हल्दी भी डली हुई है, तो अब आपको कुछ डालना नहीं है, बस ये डायरेक्ट मैं डाल रही हूँ। मगर अभी मैं इसमें पानी ऐड करूँगी, दो गिलास जितना पानी ऐड करूँगी।
अच्छा, कड़ी खाउसे में ये कोकोनट कड़ी का एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है, तो ये ज़रूरी है इस चीज़ में।
इसके बगैर मज़ा नहीं आएगा ना। कोकोनट कड़ी होती है तो टेस्ट अच्छा हो जाता है।
कड़ी खाउसे एक बर्मीज डिश है और ये आजकल हर कोई बना रहा है। इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है बनाना, लेकिन इसमें ये कोकोनट कड़ी का एडिशन जो है ना वो आ, किस तरीके से बनती है वो लोगों को पता नहीं है, इसलिए हम आपको सिखा रहे हैं आज।
अभी इसे थोड़ा हम पकाएँगे, 10 से 12 मिनट हम इसे धीमी आंच पे रखेंगे। जैसे ये थोड़ी थिक हो जाएगी, इसका कच्चापन खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे नमक और इसे चूल्हे पर से हटा देंगे। फिर हम स्पैगेटीज बनाने की तैयारी करेंगे। ये देखिए, ये कड़ी हमारी तैयार है। ये देखिए, इसकी थिकनेस देख लीजिए, ये वैसी है जैसी हमारी कड़ी आम हम लोग बनाते हैं घर में, मगर इसमें कोकोनट का इस्तेमाल है, इसलिए इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट होगा। अब ये तैयार हो गई। अब मैं इस स्टेज पे इसके अंदर सॉल्ट डालूंगी। सॉल्ट डाल के और फिर मैं इसे चूल्हे से हटा दूंगी। और सॉल्ट आप चख लीजिएगा। मैं इसमें डाल रही हूँ, देखें इतना नमक, ठीक है।
ये एज पर टेस्ट आप डाल सकते हैं।
अब आप चख लीजिएगा। अब मैं चूल्हा ऑफ कर रही हूँ। ये कड़ी मेरी बिल्कुल रेडी है।
कोकोनट कड़ी हमारी तैयार है। अब जो है हम अपना नेक्स्ट स्टेप करेंगे, जो कि स्पैगेटीज को बॉईल करना है।
स्पैगेटीज की तैयारी करते हैं।
अब हम वो करेंगे।
बॉईल करेंगे और उसके साथ जो लवाजमात की ज़रूरत होती है वो सब भी आपको दिखाएंगे और उसके बाद लास्ट में इसे असेंबल करके दिखाएंगे। पानी बॉईल होने के लिए रख दिया था स्पैगेटीज के लिए। अभी हम ये स्पैगेटीज देखें इसमें डाल रहे हैं। पानी उबाल आ गया है। अब ये मैं इसमें डाल रही हूँ। मैंने दो पैकेट लिए हैं स्पैगेटीज के।
आप जितने लोग हैं आपके घर में आप उस हिसाब से ले सकते हैं। हमने दो पैकेट लिए हैं क्योंकि हमारे अफराद ज़्यादा हैं घर में।
इसमें मैं एक चम्मच ये ऑयल भी डालूंगी ताकि ये चिपके ना। सॉल्ट भी डालूंगी अभी, बाद में भी सॉल्ट चख लेंगे मगर अभी भी डालना ज़रूरी है।
अच्छा, ऑयल आप ये एक चम्मच मस्त डालिएगा क्योंकि इससे जो है वो चिपकेंगे नहीं।
हाँ, नहीं तो क्या ये एक दूसरे से लग जाएंगे। अभी इसे उबलने देती हूँ, एक दो उबाल आते हैं, जैसे सॉफ्ट होगी मैं इसे उतार दूंगी। ये देखें स्पैगेटीज बॉईल हो गई, तो इसे मैंने इस तरीके से प्लेट में निकाल लिया है, ठीक है। अब ये कोरमा है जो हम इसके अंदर डालेंगे और ये करी है जो हमने
अच्छा, कोरमे की ऑलरेडी हम एक वीडियो बना चुके हैं, वो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इसमें कड़ी खाउसे में कोरमे का भी इस्तेमाल होता है। अभी हम आपको असेंबलिंग करके दिखाएंगे कि कड़ी खाउसे कैसे बनते हैं।
अच्छा, इस पे जो कोरमे के ऊपर जो ऑयल होता है ना, वो थोड़ा सा इस कड़ी में डाल देना चाहिए, तो उससे कड़ी का टेस्ट और अच्छा हो जाता है। ठीक
अच्छा, ये कोकोनट कड़ी है जो हमने बनाना अभी आपको सिखाई थी।
ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे कोकोनट करी।
जितनी आपको चाहिए आप उतनी डालिए।
अब ये आप अपनी मर्जी से इसकी असेंबलिंग कर सकते हैं, लेकिन जो एग्जैक्टली जो चीजें डलती हैं हम वो आपको अभी डालना सिखा रहे हैं।
बता रहे हैं, ठीक है। ये है कोरमा। अच्छा, हमने जो चिकन के पीस लिए हैं बड़े लिए हैं, अगर आप चाहें तो बोनलेस भी ले सकते हैं, जो आपकी अपनी मर्जी है। ठीक, ये इस तरीके से हमने इस पे कोरमा डाल दिया है।
अच्छा, कड़ी खाउसे में आलू नहीं डलते, कोरमे में हमने आलू डाले हैं ताकि हम कोरमे को अलग से भी खा सकें, लेकिन इसमें कड़ी खाउसे में आलू का इस्तेमाल नहीं होता है, तो आप आलू नहीं डालिएगा।
ये लेमन जूस है, अगर आप, आपके पास लेमन है तो आप लेमन रखिए, नहीं तो ये जूस मेरे पास है, मैंने जूस रखा है। ये क्रश चिली है, ये हम डालेंगे, ठीक, जितने आपको चाहिए। ये हरी प्याज के पत्ते हैं, ठीक है, तो हरी प्याज के पत्ते होते हैं वो नहीं लेंगे, पत्ते ही लेंगे, उसका जो ऊपर का टॉप होता है वो नहीं लेंगे।
बहुत ही एक क्रंचीनेस इसमें आती है इस चीज से।
ये हरा धनिया है थोड़ा, हर चीज आप अपने हिसाब से डालिए, मैं अपनी मर्जी से बना के आपको सब दिखा रही हूँ। ये हरी मिर्चें बड़ी वाली, अगर आपको तेज ज्यादा चाहिए आप छोटी वाली का इस्तेमाल करें, ठीक है। ये डाल दिया हमने। अब हम इसमें ये स्लिम्स हैं, ठीक है, स्पाइसी स्लिम्स हैं, इससे टेस्ट बहुत मजे का हो जाएगा। ये देखिए, ये हमने इस पे डाल दिए हैं। और ये है लाल प्याज, ठीक है, आप देख सकते हैं ये असेंबलिंग हो गई है। हमने अपने टेस्ट के हिसाब से बनाई है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से बनाइए। जो चीज आपको ज्यादा चाहिए वो आप ऐड कर सकते हैं।
ये हमारे लजीज कड़ी खाउसे तैयार हैं, जो कि एक बर्मीज डिश है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। इसमें ये सारी चीज़ें डलती हैं, ये आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसका नाम है सब कुछ सीखो।